वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा complex number maths B course का लेक्चर नंबर 42 है और आज हम अपनी एक्सरसाइज 1.3 स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज एक्सरसाइज 1.3 का हम क्वेश्चन नंबर वन, इसके स्टूडेंट्स सेवन टोटल पार्ट हैं क्वेश्चन वन के। तो आज के लेक्चर में हम पार्ट वन और टू देखेंगे। बहुत ही सिंपल है और इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी कॉन्सेप्ट लेना ज़रूरी है। प्रीवियस अपने लेक्चर नंबर 41 में हमने एक्सपोनेंशियल फंक्शन के बारे में सीखा, तो ये उसी से रिलेटेड, उसी टॉपिक से रिलेटेड ये हमारे क्वेश्चन है। तो देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट वन है। शो that part one में कह रहा है e raise z, e raise z क्या है, एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, is never zero. ठीक है, ये हमने प्रूव करना है। तो देखते हैं इसका सोल्यूशन। उससे पहले स्टूडेंट्स आपसे रिक्वेस्ट है, जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या जो स्टूडेंट्स मेरे चैनल पे न्यू है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखते हैं part number one, e raise z is never zero. तो हम सबसे पहले क्वेश्चन को देखते ही हमें पता चल रहा है कि जी यहाँ पे एक कोई है कॉम्प्लेक्स नंबर है, चूंकि हम मोस्टली जो है कॉम्प्लेक्स नंबर को जी से डिनोट करते हैं, तो हम सबसे पहले यहाँ पे लेट कर लेंगे, लेट जी बराबर है x plus एओटा वाई। ठीक है, देन हमने क्या करना है, ई रेज जी को, ये नेवर जीरो है, इस चीज को प्रूव करना है। देन हम क्या करेंगे, e raise z, e raise z लेंगे और is equal to e raise, अब z की यहाँ पे राइट हैंड साइड पे जो पावर में यहाँ पे z है ना, तो राइट हैंड साइड पे इस z की वैल्यू क्या करेंगे, पुट कर देंगे। तो x plus iota y, e raise x plus iota y। Then next step में हमने क्या करना है, e रेज x सेपरेट कर लिया और e रेज एओटा y हमने सेपरेट कर लिया। देखिए स्टूडेंट्स बेसिस सेम है, पावर एक जैसी हो तो देन हम पावर को क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो इसी तरह से ही हमने इसका रिवर्स किया है। अब ये ऐड हमने क्या किया है, इसको ब्रेक करके लिख दिया है कॉम्प्लेक्स नंबर को, ठीक है, विद ई की पावर में सेपरेट करके ब्रेक करके हमने लिख दिया है। देन नेक्स्ट स्टेप है हमारा ई रेज एक्स इंटू, अब इस जगह पे हम आइलर थ्योरम यूज कर सकते हैं। ठीक है, हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में आइलर थ्योरम के बारे में स्टडी किया। तो ई रेज एओटा वाई किसके बराबर होता है, कोज ऑफ वाई, चूंकि पावर में क्या है, एओटा के साथ वाई है तो एंगल में क्या रहेगा, वाई रहेगा। Cos of y plus iota sine y ठीक है, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं और लेफ्ट हैंड साइड पे e raise zero as it is. अब हमने टेक्निकली इसको बताना है, हमारे पास यहाँ पे कॉन्सेप्ट होना चाहिए क्लियर यहाँ पे कि ये कभी भी एक्सप्रेशन ये जो लिखा है मैंने यहाँ पे, ये कभी भी जीरो नहीं हो सकता। E raise z is never zero. How, कैसे? अब देखें, हमें पता है सिंस ये कब जीरो होगा, जब या तो ये चीज जीरो होगी, ये पूरी ई रेज जी कब जीरो होगा, या तो ये जीरो हो या फिर ये पूरी की पूरी टर्म जीरो के इक्वल हो। तो अब हम दोनों को अलग अलग लेके देखते हैं कि इनमें से कौन सा जीरो हो सकता है और कौन सा नहीं हो सकता। सबसे पहले हम अगर ई रेज एक्स की बात करें तो ई रेज एक्स ये नेवर जीरो, ये जीरो नहीं हो सकता। कैसे? अब देखिए एक्स यहाँ पे आप कोई भी ले लें, कोई सा रियल नंबर ले लें, ठीक है, वन ले लें, जीरो ले लें, टू ले लें, ये जीरो के इक्वल तो नहीं ना आएगा। इवन के सबसे छोटा जो नंबर है ई का जीरो है, तो जीरो लेने से भी वो वन आ रहा है, एग्जैक्ट जीरो नहीं आ रहा। It means कि ई रेज एक्स जीरो के बराबर नहीं होगा for all x belongs to real number, ठीक है। एंड अब हम बात करते हैं दूसरी टर्म की। हमारे पास जो है cos of y plus iota sine y, अब ये पूरा का पूरा एट अ टाइम जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। देखें y की यहाँ पे कोई सी वैल्यू पुट करें, cos of zero ले लें, वन ले लें, टू ले लें, थ्री ले लें, सिक्सटी डिग्री ले लें, नाइन्टी डिग्री ले लें, कुछ भी ले लें, एट अ टाइम y की जो भी वैल्यू रखेंगे तो एट अ टाइम cos और साइन जीरो नहीं हो सकते। या तो साइन जीरो होगा, cos zero नहीं होगा। अगर कोई y इस तरह का हम लेते हैं, cos zero आ जाता है तो साइन जीरो नहीं होगा। एट अ टाइम कोई भी जीरो नहीं हो रहा ना, तो ये भी फिर जीरो नहीं होगा। हम यहाँ पे लिखेंगे and there is no such value, या ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं पाई जाती, नहीं मौजूद, of y belongs to real number, अगर y कोई सा भी हम रियल नंबर लेते हैं, at which both cos of y and sin y are zero. There is no such value of y belongs to real number at which both cos of y and sin y are zero at a time. ठीक है, ये लाजमी लिखना है कि एट अ टाइम यानी कि एक ही वक्त में, बर वक्त ऐसी कोई y की वैल्यू नहीं है जिस पे कोज और साइन दोनों क्या हों, एक साथ ही जीरो के बराबर हों। तो अगर ये भी जीरो नहीं हो सकता एट अ टाइम और ना ही ई रेज एक्स जीरो हो सकता है, that is इसका क्या मतलब हुआ, it means Cos it means e raise जो हमारा z है, वो ज़ीरो के बराबर नहीं है, ठीक है? ई रेज जी किसके बराबर था? ई रेज एक्स के into cos of y plus iota sine y तो हमने देखा ना तो ये ज़ीरो के बराबर है और ना ही ये ज़ीरो के बराबर है। It means इसका मतलब हुआ कि ई रेज एक्स पूरा का पूरा ज़ीरो के बराबर नहीं हो सकता। तो यही चीज़ हमने शो करनी थी show that e raise z is never zero तो हमने देखा ये ज़ीरो नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हमारा प्रूफ क्या हो जाता है? कंप्लीट हो जाता है। होप्स हो कि आप लोग को यहाँ इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो। बहुत सिंपल था, लेकिन कॉन्सेप्चुअल था। अब इसी तरह से ही क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट टू है। पार्ट टू हम देखते हैं। पार्ट टू में वो कह रहा है कि modulus of e raise iota z is equal to one ठीक है? अब हम यहाँ पे इसका सॉल्यूशन देखते हैं। बहुत ही सिंपल है, छोटा सा है ये। कि सिंस आइलर थ्योरम हमें पता है। सिंस आइलर सॉरी स्पेलिंग गलत हो गया आइलर के। आइलर्स थ्योरम is हमें पता है आइलर थ्योरम क्या होता है। ई रेज एओटा थीटा को हम किस तरह से लिख सकते हैं? कॉज ऑफ़ थीटा अब थीटा लेंगे क्यों? क्योंकि एओटा यहाँ पे क्या है? पावर में थीटा है, ठीक है एओटा के साथ। प्लस एओटा साइन थीटा और जो चीज़ हमें गिवन है सिंस हमें पता है ई रेज एओटा जी ठीक है, इसको देखते हुए, अब देखें आइलर थ्योरम क्या होता है, हमने यहाँ पे थीटा के साथ देखा ई रेज एओटा थीटा बराबर है cos theta plus iota sine theta लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है, जो हमें प्रूव करना है, उसमें ई रेज एओटा जी है, ठीक है? तो अब हम जी को लेके करते हैं। इसको देखते हुए जी में हम अपनी आइलर थ्योरम देखें कैसे लिखेंगे। ई रेज एओटा जी किसके बराबर हुआ? Cos z plus iota sine z ठीक हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा? मॉडुलस लेंगे। कैसे पता चला? क्योंकि हमारा जो क्वेश्चन है उसमें देखें, जो हमने प्रूव करना है मॉडुलस भी है ना साथ। तो अब हम बोथ साइड क्या करेंगे? मॉडुलस लेंगे। तो e raise iota z both side हमने क्या किया? क्वेश्चन को देखते हुए जिसको प्रूव करना है हमने बोथ साइड मॉडुलस ले लिया।
sine z modulus. अब जस्ट हमने सिंप्लीफाई करना है। अब ये मॉडुलस है स्टूडेंट्स, हमें पता है हमने जब कॉम्प्लेक्स नंबर का चैप्टर सब स्टार्ट ही किया था तो वहां पे हमने कुछ रिजल्ट सीखे थे, मॉडुलस को किस तरह से हम सिंप्लीफाई करते हैं, क्या इसका फॉर्मूला होता है। तो देखें मॉडुलस के लिए हमने क्या करना है, मॉडुलस को खत्म करना है यहाँ से। तो रियल पार्ट का स्क्वायर प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर और होल स्क्वायर रूट आ जाएगा। तो कोस स्क्वायर जी, ये रियल पार्ट का स्क्वायर हो गया, प्लस इमेजिनरी पार्ट का स्क्वायर साइन स्क्वायर जी और होल क्या आ जाएगा हमारे पास स्क्वायर रूट। ठीक हो गया। अब हमें पता है ये आइडेंटिटी है, बहुत ही आप लोग यूज करते हैं इसको क्वेश्चंस में। Cos square theta plus sine square theta one के इक्वल होता है, ये सभी स्टूडेंट्स को याद है, बहुत इजी है, सिंपल है और ज्यादातर यूज भी की जाती है। तो ये यहाँ पे वन के इक्वल आ गया, ये आइडेंटिटी है ना, ठीक है, इसलिए हमने इस पूरे की जगह वन लिख दिया है। अब स्क्वायर रूट वन करेंगे तो वो ऑब्वियसली वन के ही इक्वल है। तो इस तरह से ई रेज एओटा जी, इसका जो मॉडुलस है वन के इक्वल प्रूव हो जाता है। देखिए बहुत ही सिंपल था, हम इसको फिर से रिपीट कर लेते हैं हमने किस तरह से इसको सॉल्व किया। हमारा जो क्वेश्चन है ई रेज एओटा जी का मॉडुलस वन के इक्वल हमने प्रूव करना है। तो यहाँ पे हमने आइलर थ्योरम को यूज करते हुए बताया कि ई रेज एओटा थीटा जो होता है बराबर होता है cos of theta plus iota sine theta, ये हमारे पास आइलर थ्योरम है, ठीक है। अब स्टेटमेंट में हमारे पास जी था, अब इसको देखते हुए हम आइलर थ्योरम जी में लिखते हैं ई रेज एओटा जी किसके बराबर है, cos z plus iota sine z, that's it. उसके बाद आपको क्वेश्चन देख के ही पता चल रहा है, नेक्स्ट हमने मॉडुलस लेना और सिंप्लीफाई करके फाइनल जो चीज हमने प्रूव करनी थी यहाँ पे प्रूव हो जाती है। तो होप्स हो कि आप लोगों को इस लेक्चर की अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।